आंध्रप्रदेश के birth certificate में नाम कैसे बदले? क्या आप आंध्रप्रदेश में रहते हैं? और क्या आप अपने birth certificate में नाम चेंज करना चाहते हैं? अगर हाँ, तो आपका चैनल में स्वागत है. इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप आन्ध्रप्रदेश में Birth Certificates में नाम कैसे बदले? इसलिए पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिए. Birth Certificate में नाम चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपना एक गज़ट बनवाना होगा, जो की एक कानूनी दस्तावेज है गज़ट बनवाने के लिए इन दो दस्तावेजों को बनवाना होगा पहला Affidavit बनवाना Affidavit बनवाने के लिए आप किसी वकील से संपर्क कर सकते हैं Affidavit में आपको अपना नाम, अपने माता पिता का नाम, नाम बदलने का कारण लिखवाना होगा दूसरा, समाचार पत्र में प्रकाशन भीजना समाचार पत्र में प्रकाशन भीजने के लिए आपको अपने शहर के लोकल और अंग्रीजी दोनों भाशा के समाचार पत्र में नाम बदलने की पूरी जानकारी लिखकर प्रकाशन भीज देना है जब दोनों दस्तावेज बन जाएंगे उसके बाद इन ही दोनों दस्तावेजों को गजट ओफिस जो दिल्ली में स्थित है वहाँ ले जाकर जमा कर गजट के लिए अपलाई कर देना है फिर 30 से 40 दिन के अंदर आपका गजट गवन्मेंट की वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा जहां से आप अपना गजट डाउनलोड कर सकते हैं फिर आपको अपना गजट साथ में पुराना बर्ट सर्टिफिकेट लेना है और किसी नजदी की बर्ट सर्टिफिकेट ओफिस में जाकर अपना नाम चेंज करवा लेना है और अब यहां एक important जानकारी एड होने जा रही है वैसे तो सभी राज्य में गजट की मदद से बर्ट सर्टिफिकेट में नाम चेंज कर सकते हैं लेकिन कुछ ऐसे राज्य होते हैं जिनका कहना है कि आपको बर्ट सर्टिफिकेट में नाम चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है बलकि आपको जब भी अपने बर्ट सर्टिफिकेट का इस्तेमाल करना होगा उसके साथ में आपको अपना गजर देना होगा और आपका काम हो जाएगा आपके नए नाम को ही माना जाएगा हमें उम्मेद है कि इस लेक में बताई गई जानकारी आपको पूरी तरह से समझ में आ गई होगी पर अब भी अगर आपको कोई दिक्कत वाली बात लग रही है तो इसी नमबर पर काल करके आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी